नमस्कार, आज ये वीडियो बीए पार्ट सेकेंड के विध्यात्यों के लिए और एमे प्रिएस के विध्यात्यों के लिए उप्योगी होगा क्योंकि ये ऐसा पेपर है जो दोने क्लासों में चलता है एक तो भार्ती चित्रकला गयतिहाँ जिसमें History of Modern Art का जो पार्ट है वो एक तो बीए पार्ट सेकेंड में चलता है और में हिस्ट्री और इंडियन आर्ट के रूप में ये पेपर चलता है आज हम आज इस वीडियो का या इस वीडियो में जो टॉपिक लिया है वो है राजा रवी बर्मा राजा रवी बर्मा भारती कला शितिच पर आश्मान में एक तारे की तरह चमकत वे है कला का रहे हैं और सबसे पहले हम विदेशी कला आग्मन की चर्चा करते हैं कि इसकी प्रिश्पूमी क्या रही किस प्रकार से उस समय का कला का वाता वरण था जो जिस समय राजर अभई वर्मा अस्तित में आये थे ये वो समय था जब उतल पुतल का समय था और इस समय भारतिये प्रमपरागत जो कला थी वो अधी पतन की और अग्रचर हो रही थी प्रमपरागत जो कार्य थे वो पंजाब और राजस्तान के अलावा कहीं पर भी नहीं हो रहे थे क्योंकि जो कलाकार थे मुगल सत्ता खत्म होने के पैश्याथ तंजोर, बैंगलूर, हैतराबाद और बहुत सारी जगे चले गए आवध है जैसे पतना है वहाँ चले गए थे इसके पैश्याथ हमारे जो भारत्य कला परंपरा थी वो मंद परंपरा थी और जो कला थी वो मंद गत्ती से प्रवावित हो रही थी इसी समय ब्रिटिश काल के प्रारम में ब्रिटिश काल के प्रारम में लगभग 50 ब्रिटिश काल के समय पचास से अधिक चितरकार भारत में आये जो योरोपियन कलब पदती में पारंगत थे और वहां की एक तेल चितरन पदती थी उसमें पारंगत थे तो उनके भारत में जैसे ही आने के साथ उन्होंने राजा रैस और जितने भी जो जमीदार थे जो बड़े बड़े रैस जो आदमी थे उनके व्यक्ति चितर पोट्रेट चितर बनाए और धीरे धीरे जो हमारी प्रंप्रागत जो कला थी वो धीरे धीरे नस्ट होती चले गती से उसकी गती मंद हो गई तो ये प्रभाव रहा विदेशी जो कलाकार जो आए उनका कि अब जो प्रंप्रागत जो कलाकार थे उनकी कला को तवज्जो ने देकर विदेशी कलाकारों की कला को तवज्जो देने लगे बड़े बड़े जागिरदार वगेरा वो अपने पोट्रेट बनवाते थे अपने परिवार के पोट्रेट बनवाने लगे थे इससे हमारे जो कला थी उसकी जो गती वो बहुत धीमी गती हो गई थे वर्मा के चित्रों के विशे भारती आध्यानों कथानकों और धरम पर आधरे थे किन्तु उनकी ततकालें चित्रन सेली पाश्या थी इसके चित्रों को ततकालें समाज में उसी दरश्टी से देखा जाता था, उच्चुवर गिये परिवार और राजाओं ने इन चित्रों से अपने घर और महलों को सुबा बढ़ाई, फिर भी ये चित्रें उच्च इस्तान प्राप्ट नहीं कर सके। इस्तापना इनों ने की, जिनमें प्रमुख नावे गगेंदनार ठाकोर और इवी है वेल, दोनों ने मिलका इंडियन सोसाइटी ओफ ओरेंटल आर्ट की इस्तापना की, जिनके जो प्रथम जो बनाये गए थे संचालक वो थे लार्ड किचनल, इनको सबसे पहला संचालक बन जो बारे में भी सूचा जाने लगा, और ये सोसाइटी लगवक 35 सदस्यों में से जादातर अंग्रेजी थे, इसके जो सदस्य थे, लगवक 35 सदस्य थे और जादातर अंग्रेजी थे, सन 1908 में संस्ताने एक चितर प्रदस्नी का आयजन किया, जिसमें हमारे अवनेंद्रनात टेगो गंगेंद्रनात, नंदल बोस्त, शैलेंद्रनात बे, के वैंकर्थपा, आधी के कारियों की प्रषणसा विदेशों तथा भारते विद्वानों न कीुई के विबिन प्रियासों से साइत यम समाज में जागरती आई कोलकटा, चेने, दिल्ली, मद्राश आधी इस्थानों पर दीरे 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 कला विद्यालों की इस्तापना के गई और इतियास इं प्रतत विशों पर नवीन सोध एम वैध्यानिक अडन नोपर विशेश बल दिया गया इतना ही नहीं, प्राचिन भारतिये साइत के महतों को पहचानते वे विद्वानों में जैसे इन विद्वानों में मैक्स मूलर है, दूसरे हैं विलियम जॉन्स आदी में भारतिये जो इतियास थे जो उनका अनुवादन किया और उनके साथ प्रस्टूर किया 1860 इसी में कनिंदम को पृथम पुरातत निदेशक बनाया गया, कनिंदम को यहां आप एक गटना और देखते हैं, 1860 इसी में कनिंदम को पृथम विद्वाग का निदेशक निद्वाद किया गया और भारतिये इतियासिव पृथम के लिए कारे किया 19 सताब्दी में स्वामी विवेका नंद, राजा रामोन राय, मातमा कांडी, जवालाल नहरू, सुवाशन गोज, रविन्दना, टैगोर आदी ऐसे विद्वान हुए, आदी ऐसे नेता हुए, आदी ऐसे राजनित्तिक दिये साहितकार हुए जिनों ने अपनी विचार धराओं और कारें का प्रभाव तत्कालिन समाज पर उनका पड़ा, अब हम बात करते हैं राजा रभी बर्मा की क्योंकि ये उस समय कला की जो प्रस्ट्पूमी थी वो आपके समक्स अभी हमने रखी अब हम बात करते हैं कि उस कला उस प्रस्ट्पूमी में किस प्रकार से राजा रभी बर्मा ने अपना कारे किया क्या उनका जीवन परचे था, किस प्रकार से वो अस्तित में आये, किस तरह से उन्होंने कठूर साधना की, कहां-कहां उनके चित्र की प्रदस्निया लगी, कहां-कहां उनके चित्रों का संग्रह है, कौन-कौन से किन विश्यों पर उन्होंने चित्रों का निर्मान किया, ये सबी अपन बाते करेंगे अब हम सबसे पहले लेते राजा रभीवर्मा का जीवन पर चे राजा रभीवर्मा का जन्म गुनतीस अप्रेल सन 1848 को केरल के एक छोटा सा गाँथा किली मानूर किली मानूर नामक इस्तान पर हुआ जन्म राजा रभीवर्मा जन्म गुनतीस अप्रेल सन 1848 केरल के किली मानूर में हुआ बालकाल से ही राजा रभीवर्मा अपने कला में विशेश रुची रगते थे जो इस घठना से व्यक्त होता है कि एक बार जब इनके मामा राज वर्मा के चित्र का निर्मान कर रहे थे चित्र था भगवान विश्णू भगवान विश्णू नामक चित्र का निर्मान कर रहे थे उस समय किसी कारियवस उनको बहार जाना पड़ा तब राजा रभीवर्मा जी आये और उस चित्र को पून किया उन्होंने बाल ओतुक्सता वक या बाल क्रिय वस उन्होंने उस चित्र को फून कर दिया और उसके नीचे गरड भी बना दिया और उस चित्र को कम्प्लीट करने के पर शाहत जब उनके मामा वापforming आए तो वह आश्य से चकित रह गये क्योंकि उन्होंने इस प्रकाल से उस चितर को पूर्ण किया कि वो कोई सिद्भष्ट कलाकार ही कर सकता था तो इस घटना से इस बात का अंदाजर आगया जा सकता है कि उनको बालकाल से ही चित्र कला में या कला में कितनी विशेश रूची थी वो उनके मामा तंजोर सेली में कारे करते थे और तंजोर सेली में जब वो कारे करते थे तो उसको राजार रभी वर्मा बड़ी उत्वक्षा पूर्वग ध्यान पूर्वग देखते थे और इस से उनके मन में और कलागे प्रती एक भावना पैदा हुई राजा रभी वर्मा की शिख्षा की बात करें तो उन्होंने कोई विदीवत इसकी सिख्षप्राप नहीं की थी उन्होंने सर प्रथम बार्वी कच्चा थी क्योंकि उनका परिवार के राजगराने से जुड़ा धा इसलिए उन्हें संस्क्रट की जो संस्क्रत विशे की शिच्छा दी गई थी जिससे उनकी भारती जो पुराणी कताएं थी काली दास है और जो जितने भी जो रगुवन्स है इससे रिलेटेड उनका जो ज्ञान था वो ऐसे मित था लेकिन वो सब संस्क्रत इतना पढ़ने के बावजूद भी उनके संस्क्रत विशे समझ में नहीं आता था और उनकी विशेश रूची कलागे प्रती थी तो इस प्रकार से कलागी सिक्षा की बात करें तो कलागी सिक्षा उन्होंने कोई विदिवत तरीके से नहीं ली लेकिन वो अपना गुरू जो वहां के तंजोर राजा के जो दरबारी चितरकार थे आलंगिर नाइडू जिनका नाम था आलंगिर नाइडू वो अपना गुरू उनको मानते थे क्योंकि उनको काम करते हुए देखते थे उनकी कला से और वो अलंगिर नाइड्यू भी उनको अच्छी तरह से समझाते थे बताते थे और उनका बहुत गहरा प्रवा उनकी कला पर था इसी प्रकार जब उनके तेल पद्धती के बारे में हम बात करते हैं तो इसकी भी उन्होंने कोई विदिवर सिक्षा प्राप्त ने की थी इसकी गटना भी इस तरह से बताते हैं कि सबसे पहले जब तंजोर महराज ने कुछ एक तेल चितरकार जिनका नाम था थियोडोर जैंसन थियोडोर जैंसन ने एक विदेशिक चितरकार को बुलाया और अपने पूरे परिवार को या पूरे उनको पोट्रेट या लाइप इस उन्होंने special permission ली राजा रवी वर्माजी ने कि भई मुझे उनसे मिलना है उनके कारिये को देखना है तो शिर्फ काम देखने के लिए उनको permission दी गई और वो उनके काम से इतने प्रभावित हुए और इतना उनकी ग्रहा सकती थी कि उन्होंने सिर्फ काम करते विए देखक अगर तेल चित्रन पदती को आत्म साथ कर लिया यह बहुत बड़ी मतलब राजा रवी वर्माजी के जीवन से जिली हुई बात है जिसको हम इस तरह से देख सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने तेल पदती या तेल चित्रन पदती को सिख्षा प्राप्त कि अब बात करते है उनके अथक कठोर कला साधना की बात करते हैं। उन्होंने शुरू से बाला वस्ता से कठोर परिश्रम किया और पूरा अपना जीवन कला को समिर्पित कर दिया। उन्होंने बहुत सारी यात्राइं की यात्राओं को अन्भग किया। तीर फिस्तलों के चित्र बनाए तथा आ जार्तिक अथाओं के प्रसंगों के और कालिदास के महाकाओं के बहुत सारे चित्रों का उन्होंने निर्मान किया और इस तरह से अपनी सहले का वो विकास दर विकास उसको बढ़ाते रहे। अब हम बात करते हैं। बहुत सारे चित्र थे जो पूरे वर्ड में उनके प्रसित हुए। लेकिन कुछ हैसे चित्र थे जो उस समय उनको स्वणपदक मिले। पहला जो था उनको वैसे तो उससे पहले उनलोंक काफी चित्रों का निर्वान किया। इसी प्रकार से उनकी चित्रों की प्रदस्नी वियेना अंतराश्टी कलार प्रदस्नी में की गई जहां भी उन्हों काफी प्रसंचा और प्रसिद्धी मिली इनी सब चीजों को देखते हुए अंग्रेज सरकार ने उन्हें केशरे एह हिंद की उपादी से नवाजा इस प्रकार से उनके महनत लगन और तपश्या से उनको ये प्रसिद्धी मिली ऐसा नहीं कि वो राजपरिवार से संबंद रखते थे या इस तरह से कोई उनका हो था उनकी महनत और लगन की वज़े से उनको ये उपलगदिया मिली उनकी अगर हम सर्शिष्ट कलाकृतियों की बात करें तो सर्शिष्ट कलाकृतियों में एक सकुंत लागा दूसियंत के नाम प्रेम पत्र नमंग चित्र उनका सर्शिष्ट कलाकृतियों के रूप में विख्यात है दूसरा उनका समुन्दर का मान मरतन करते हुए समुन्दर का मान मरतन करते हुए चित्र पर चित्र भी उनका काफी प्रिशिद्ध हुआ जिसमें उन्होंने समुंद्र के प्रिचंड लेहरों का बहुत अच्छी तरह से चित्रांकन किया राम उस सित्र में धनुस बांड चड़ाय हुए है और समुंद्र का गहरा नीला पानी उसमें उक्तेज़ता प्रदान करता है इस प्रकार से उनके चित्रों की अगर रंग योजना की बात करें तो बहुत ही सुहानी और हलके रंगों या मिश्रित रंगों का उन्होंने प्रियोग किया है कभी भी चटक रंगों का प्रियोग उनों नहीं किया जो उनके सुभाव को भी ये प्रतिलक्षित करता है उनके अथक कठोर कला साधना के प्रिणाम शुरूब की उनके अथक कला परिशरम का ही प्रिणाम था कि उनोंने असंख संख्या में और भारतिये पुरानी कताओं के भारतिये देवदेवताओं के भी चित्र बनाए और उनके चित्रों की इतनी जबरदस्त मांग थी कि वो उसको बनाने से वो पूरा नहीं कर सकते थे इसलिए उन्होंने मुंबई के पास के ही एक उसमें और लिथोग्राफ प्रेस खोली जिसमें उन्होंने जो भारतिये जो उनकी मांग के अनुसार चित्रों का निर्मान किया इस प्रकार उनको हम यह कह सकते हैं कि वो पहले लितोग्राफ आर्टिस्ट भी रहे और पहले भारत में सबसे पहले लितोग्राफी की स्थापना करने वाले भी वो एक कलाकार रहे हैं इस प्रकार से उन्होंने अपने चित्रों की मांग के अनुरूप में चित्रों का निर्मान किया उसका प्रणाम ये हुआ कि उनके चित्रों की प्राइस थी वो भी कम हो गई इसलिए वो और भी ज्यादा प्रसिद्ध हुए। मेनका, महेंद्र, हांस और महिला, गंगा, सांतनू, सागर, जलाश्य, कुलीन महिला, विखारी, बाला, उदेपुर का किला, माराना प्रताप का चित्र, महिला और दरपन, बिक्षुनी तथा एतियासिक वे पोराणी कटनाओं के विबिन चित्रों का उन्होंने निर्मान किय इन सबके बावजूद भी कुछ ही तियास कारों ने, कुछ कला कारों ने, या जो हमारे, जो कला समिच सकते, उन्होंने ये भी आरप उनके उपर लगाया, कि उनकी कला, उनमे काजत्मक्ता का अभाव था, वो भारतिय कला का विकास नहीं कर पाए, जबकि अगर हम उनकी सम मालोच ना करें, तो उन्होंने विदेशी तेल पदत्ती का सहरा जरूर लिया, लेकिन उनके विशे भारतिये ही रहे, यानि भारतियी विशोका उन्होंने चैन किया, दूसरे आनंद कुमार स्वामी जी ने उनके बारे में ये कहा, कि उन्होंने चित्रों में रंग इतने ह गनारा वे हवेलियों से बाहर ने ले जा सके और जंसादर ने तो उनके कला से परचे हुआ और नहीं प्रिरित हुआ जबकि अन्य जो भारती समिख सकें वो ये कहते हैं कि भारती कला के पुनर उद्धारग के रूप में राजा रभी मर्मा को हमेशा याद किया जाएगा राज मेहल, चेननिक संग्राले, राष्टी आदुनिकला संग्राले, उद्धैपूर के राज मेहल, मैसूर का सालार जंग संग्राले वे केरल के निजी भावनों वे अविलियों में इनके देख सकते हैं राजा रभी मर्मा की मृत्व की बात करें तो 2 अक्तुम्मर संगुनी सुच्छे इश्वी को और कला कर्म करते हुए त्रवेंद्रम के निकट इन भारती महन कलाकार राजा रभी मर्मा का देहांत हुआ, धन्यवाद